नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल कालरा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। Soulmate compatibility by date of birth number two and number four, इस बारे में हमने पहले भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँ। टू एंड फोर के ऊपर, तो टू एंड फोर ज़्यादातर एंटी नंबर्स कहा जाता है। बहुत रिक्वेस्ट मेरे कमेंट सेक्शन में आती है कि जिसमें सर एंटी नंबर्स के बारे में बताइए कि एंटी नंबर्स का हम क्या करें। ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं कि मैं टू हूँ, मेरा हस्बैंड फोर है, तो हमारी बिल्कुल नहीं बनती है, टू और फोर एंटी नंबर्स होते हैं तो हमने गलत शादी कर ली है। ये भी सुनने में मिलता है कि ये जो क्या टू और फोर को बिल्कुल शादी नहीं करनी चाहिए, क्या हम बिल्कुल शादी ना करें, हम छोड़ दें। अब हर किसी का जवाब मैं कैसे दूं? तो मतलब ये बहुत बेसिक सा सवाल है। मैं कई बार वीडियोस में कह चुका हूँ, सिर्फ मेरी बताई हुई इन्फॉर्मेशन पे आप रिलाई करके ना ही सामने वाले को जज करें, क्योंकि मैं खुद कह रहा हूँ कि ये एक इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है। सिर्फ टू और फोर के बेस पे मैं जज करने के लिए नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ टू और फोर के बेस पे आप जज कर रहे हो कि टू सही है फोर गलत है, या फोर सही है टू गलत है, ये एंटी नंबर है, राहु चंद्रमा का नंबर है, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। हाँ, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, बट क्या सिर्फ यही नंबर है? इसको प्रूव करने के लिए आज दो डेट ऑफ बर्थ को मैं पूरे तरीके से, जैसे मैं numerology compatibility चेक करता हूँ, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ इसके अंदर, इसी वीडियो के अंदर। तो डेट ऑफ बर्थ को कंप्लीट देखते हैं कि हम इनको कैसे देख सकते हैं, और फिर कैसे अगर ये एंटी है तो इनमें क्या चीज़ें हैं जो इनको जोड़े रख सकती है और क्या चीज़ें हैं जो इनको अलग करेगी। तो उसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं इसी वीडियो के अंदर, ताकि आपको समझ आ सके कि हमने सिर्फ टू और फोर के बेस पर रिश्ता नहीं तय करना। ऐसे और कई नंबर्स के वीडियोस में लाऊंगा, बट आपको इसी से आइडिया लग जाएगा कि सोलमेट compatibility हम कैसे सोलमेट कहेंगे। नंबर्स तो एंटी है फिर भी सोलमेट है, तो वो सारी बात करते हैं इसी वीडियो के अंदर। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने दो डेट ऑफ बर्थ ली, इन डेट ऑफ बर्थ ले रहा हूँ, ये मेरे क्लाइंट की डेट ऑफ बर्थ है तेरह सितंबर 1982 और एक बारह अप्रैल 1984। ठीक है, ये एक कपल की डेट ऑफ बर्थ है। ठीक है, मैं वैसे ही प्रेडिक्शन करूंगा जैसे नॉर्मली मैं कर रहा हूँ, ना इसमें मैंने पहले कुछ लिखा है और ना पहले मैं कुछ देख, ठीक है ना, ऑन द स्पॉट मुझे स्पॉन्टेनियस बोलने में भी अच्छा लगता है, ना कोई लिख के ना कोई पढ़ के, ताकि दोबारा जब भी पूछोगे वही चीज़ निकलेगी। तो इसीलिए घुमा फिर आके बोलूँगा, मेरे खुद याद नहीं रहेगा मैंने क्या बोला था। ठीक है, तो वही मैं आपको साफ साफ कहने की कोशिश करूँगा। अब लड़की की डेट ऑफ बर्थ में देखिए नंबर चार है और लड़की की तीन है। अब दोनों में जो कॉमन नंबर्स देखिए आप क्या क्या है, लड़के के पास भी तीन है, लड़की के पास भी तीन है, और दोनों का तीन बहुत स्ट्रांग है। तेरह का तीन भी बहुत स्ट्रांग होता है और बारह का तीन भी बहुत स्ट्रांग होता है। तो यानी दोनों के अंदर ईगो क्लैश दबा के हो।
अपने अपने पेरेंट्स को लेके, अपने अपने पेरेंट्स को लेके दोनों के बीच में मनमुटाव कह लो, ईगो, ये कह सकते हो कि रिस्पेक्ट को लेके इशू, कि लड़की ने कहना है मेरे पेरेंट्स की तरफ नहीं देखा, लड़के ने कहना है मेरे पेरेंट्स का ख्याल नहीं रखा, तो ये दोनों के बीच में डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा। अब ये 2 और 4 कैसे बनते हैं ये समझ जाओगे आप। इसकी डेस्टिनी, अच्छा लड़के का बेसिक 4 है, लड़की का बेसिक 3 है, ठीक है। लड़की, लड़के की डेस्टिनी 6 है और लड़की की डेस्टिनी 2 है। अब अगर हम देखा जाए तो 2 और 4 एंटी नंबर्स हो गए, 3 और 6 36 का आंकड़ा, ये एंटी नंबर हो गए। तो, तो इनका अगर कोई मैच मिलाएगा तो वो कहेगा न्यूमरोलॉजी के हिसाब से भैया ये मैच ठीक ही नहीं है, मत करना ही मत। बट स्टिल वो 15 साल से शादीशुदा है, आराम से रह रहे हैं, ठीक है। क्या वजह है वो मैं आपको बताऊंगा, आपको समझ आ जाएगी। अब ये तो एंटी नंबर्स हैं दोनों तरीके से, इनका बेसिक भी एंटी हो रहा है और इनका डेस्टिनी नंबर भी एंटी हो रहा है। अब हमने देखना है इनके अंदर कि किन किन चीज़ों को लेके प्रॉब्लम आएगी। एक तो 3 को लेके इशू रहेगा इनका, पेरेंट्स को लेके, तो यानी लड़के के पेरेंट्स से लड़की को प्रॉब्लम रहेगी और लड़की के पेरेंट्स से लड़के को प्रॉब्लम, तो ये दोनों केस में इशू रहेगा। वो रहा भी था, ऐसा नहीं है नहीं रहा था, रहा भी था, तो ये फैक्ट है। But still they are together, I tell you the reason why. अब 1 दोनों का स्ट्रॉन्ग है, 13 में भी 1 स्ट्रॉन्ग है, 12 में भी 1 स्ट्रॉन्ग है, दोनों का 1 स्ट्रॉन्ग है, 1 को लेके भी इशू। लड़के के पास 9 है, लड़की के पास 9 नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ? लड़का स्टेप लेगा। अगर लड़का नेगेटिव भी हो, मतलब नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, 9 का काम है स्टेप लेना, साथ खड़े रहना। तो अगर तो वो लड़की से प्यार करता है तो, तो वो स्टेप लेने के लिए खड़ा रहेगा, मतलब मैं खड़ा हूं जी आपके साथ। और अगर वो लड़की के अगेंस्ट है तो वो पेरेंट्स के साथ भी खड़ा है। तो खड़ा वो दोनों तरीके से है, पेरेंट्स के लिए भी है, पेरेंट्स और मतलब लड़की के लिए भी। तो यहाँ लड़के के पास एक प्लस पॉइंट है, समझे। थोड़ा सा आगे चलते हैं। लड़के के पास 6 है, यानी लड़के के पास वीनस की पावर स्ट्रॉन्ग है। Lust, food addict, food addict नहीं कहेंगे, addict is the wrong word, food का शौक, फूडी, और हम ये कह सकते हैं लस्ट, सेक्सुअल डिजायर्स, ये सारी रहेंगी। लड़की के अंदर ये मिसिंग है। अब बोलिए, तो यानी उसको सेक्सुअल रिलेटेड इश्यूज लड़के और लड़की में रहेंगे। लड़के को जो चाहिए वो लड़की के पास से रेगुलरली ये प्रॉब्लम आएगी। अब हो सकता है लड़की के सेक्सुअल डिजायर्स ज़्यादा हों, वो एस्ट्रोलॉजिकली ज़्यादा होंगी तो बेनिफिट हो जाएगा, नहीं तो न्यूमरोलॉजिकली अगर हम जो देखें तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम दिखती है कि ये प्रॉब्लम रही। क्लियर है?
आगे चलते हैं। लड़की के पास टू स्ट्रॉन्ग है, डबल टू है, और लड़के के पास टू वीक है 1982 पर। अब यहाँ मैटर करता है क्योंकि जहाँ मून स्ट्रांग होता है, यानी का मतलब हो गया कि लड़की के अंदर एक अट्रैक्शन है, लड़की के अंदर एक भोलापन है चेहरे में, है नहीं है वो अलग चीज़ है, एस्ट्रोलॉजिकली और हाथ से और प्रूफ होता है, बट लड़की के अंदर एक इनोसेंस है, एक बात बोलने का मीठा तरीका है, कॉन्टेक्स्ट और अपनी तरफ खींचने का एक तरीका है। तो लड़की को पता है कि लड़के को मुझे अपनी तरफ कैसे खींचना है, तो यहाँ ये अट्रैक्शन वर्क करेगा और ये सिक्स और फोर उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा। राहु की एक खास कमजोरी है, मैंने अपने पुराने वीडियो में बताया था कि टू की तरफ अट्रैक्ट होगा, तो फोर तो टू की तरफ अट्रैक्ट होगा, सिक्स भी होगा। हालांकि सिक्स को लस्ट चाहिए वो मिलेगा नहीं, बट जिसे कहते हैं ना टू का काम यहां से ऊपर होता है और सिक्स का काम यहां से नीचे होता है, तो सिक्स की रिलेटेड प्रॉब्लम रहेगी बट टू से रिलेटेड प्रॉब्लम उसकी सॉल्व हो जाएगी। तो लड़के को जो इंटरनल प्यार, जो सच्चा प्यार, सादगी, जो प्यार रियल लव चाहिए, वो लड़की को लड़की से मिलेगा, बट जो फिजिकल नीड्स चाहिए उसमें प्रॉब्लम रहेगी। क्लियर है? थोड़ा सा आगे, एट दोनों का स्ट्रॉन्ग है, यहां पे लड़की बाजी मार जाएगी क्योंकि लड़की के पास फोर टू टाइम्स है। अब देखिए 1984 और अप्रैल का फोर। अब जहां इसके पास फोर डबल है और लड़के के पास सिंगल है तो लॉस लड़के का होना है, लड़की का नहीं। लड़का लॉसेज ओरिएंटेड होगा क्योंकि तेरह तारीख का है तो लॉस तो वो करेगा, तेरह बेचारों से कसूर नहीं होता उनका, उससे लॉस होगा। सिंगल फोर है, बट यहाँ पे लड़की के पास डबल फोर है, वो लॉसेज उसके बचाएगी। तो लड़का जहां जहां नुकसान करता जाएगा लड़की उसको बचाती जाएगी। जैसे लड़का कोशिश करेगा कंजूसी करने की कि मैं ये वेस्ट ना करूं, उससे बाय डिफॉल्ट कुछ ऐसा सामान खरीदा जाएगा जो एक्चुअल में वेस्ट होगा, उसके हाथ में नहीं होगा बट उससे वेस्ट होगा। इधर लड़की जो होगी वो वो चीज़ें भी यूज़ करेगी जो लड़का वेस्ट करेगा, वो संभालती जाएगी, वो कहेगी मुझे ज़रूरत ही नहीं है। वेस्टेज अलग मैटर है, बट वो लड़के को पैसे को लेके परेशान नहीं करेगी क्योंकि लड़की की डेट ऑफ बर्थ में सेवन भी मिसिंग है, फाइव भी मिसिंग है। तो लड़की का कंसर्न पैसा नहीं है, लड़की का कंसर्न पावर है। Three strong, one two strong, ये तीनों नंबर पावर के नंबर है। तो लड़की को लड़के की डोमिनेशन चाहिए और लड़के को डोमिनेशन नहीं चाहिए, लड़के को सारा कुछ चाहिए क्योंकि लड़के के पास मैक्सिमम नंबर्स है। अब इनका रिश्ता किस वजह से अटकेगा वो मैंने आपको बताया, अब किस वजह से चलेगा वो मैंने आपको बताया, बट इसी को चलने की ज़्यादा वजह है कि हॉरोस्कोप के अंदर किसी भी एक के अंदर लविंग एंड केयरिंग नेचर होता है। यहाँ एस्ट्रोलॉजी वर्क करती है। अगर लड़के और लड़की के बर्थ टाइम के अंदर कॉम्बिनेशंस फिफ्थ हाउस का, नाइन्थ हाउस का, इलेवंथ हाउस का कुछ बन रहा है कॉम्बिनेशन, तो इसका मतलब वो बंदा लविंग केयरिंग रहेगा। मैंने कह रहा हूँ दोनों, तो कोई एक के भी हाथ में अगर लविंग केयरिंग नेचर है, एक की भी होरोस्कोप में, तो इसका ये मतलब है वो छोड़ के नहीं जाएगा। लड़के की कुंडली में अगर लविंग केयरिंग नेचर है, जो कि है, लड़की में नहीं, लड़की में अट्रैक्शन है, लड़का लड़की को छोड़ के नहीं जाएगा जस्ट बिकॉज उसको खाना अच्छा नहीं मिलेगा तब भी नहीं छोड़ेगा, उसको फिजिकल रिलेशंस अच्छे नहीं मिलेंगे तब भी नहीं छोड़ेगा, उसके माँ बाप को कुछ कहा भी जाए तब भी वो कोशिश करेगा कोई बात नहीं। लविंग केयरिंग नेचर इनके रिश्ते को बचा जाएगा। तो पावरफुल न्यूमरोलॉजी नहीं होती। सारे वीडियो को सार यही है कि पावरफुल होता है लविंग केयरिंग नेचर, जो कि सिर्फ बर्थ टाइम से निकाल सकते हैं। तो अगर बर्थ टाइम में लविंग केयरिंग नेचर है तो फिर आप टेंशन फ्री होके रहिए, फिर रिश्ता नहीं टूटेगा, चाहे टू फोर हो चाहे थ्री सिक्स हो। ये बेस्ट एग्जाम्पल है टू फोर और थ्री सिक्स का कि रिश्ता नहीं टूटेगा, चाहे आपकी सोलमेट compatibility, लव compatibility का स्कोर ज़ीरो आ रहा हो। यहाँ एस्ट्रोलॉजी हीरो है। आशा करता हूँ दी गई जानकारी ठीक लगी होगी। जल्दी मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया और नमस्कार।